इस वीडियो में exercise 2.5 को देखेंगे, so वीडियो को एंट तक देखें, question number पहला यहाँ पर दिया हुआ है, which is greater region की इन में से सबसे बड़ी सम्क्या कौन सी है, इसका आपको पता लगाना है, so सबसे पहले decimal में, पिछले chapter में, पिछले exercise में आपने पढ़ा होगा, 0.1234, तो point के right side में जो भी number होता है, वो part of decimal होता है, और point के left की तरफ जो होता है, वो part of whole number, यानि कि इसे whole number का जाता है, और इसे decimal part, यानि कि decimal अबला part का जाता है, ठीक है, अगर मैं इसके आगे और कोई संख्या add कर देता हूँ, मान में लिचे, one, two, three, तो यह once, tens, hundred, thousand, three होता है, लेकिन जैसे ही हम, decimal अब के right side वाले visits को count करेंगे, तो इस तरह से count करते हैं, tenth, hundred, thousand, ten thousand, ठीक है, तो चलिए, अब आगे देखते हैं, compare करते हैं, पहले के, पहले question को, 0.5 and 0.05, इन दोनों संख्याओं में से, बड़ी संख्याओं कैसे पता लगाएंगे, तो सबसे पहले, आपको कुछी नहीं करना, सबसे पहले whole number, part of whole number, इसमें 0 है, और इसमें भी 0 है, तो आप observe कर सकते हों कि, both part of whole number is same, जैनि कि equal है, इसमें भी 0 है, इसमें भी 0 है, तो आप इसे count दीचे, point के right side में सबसे, सबसे पहली वाली संख्या, इसमें 5 है, और इसमें 0 है, इसके आगे की संख्याओं को नहीं देखेंगे, अगर दोनों संख्या different है, अलग-अलग है, तो आप देख सकते हों, यहाँ पर 5 है, और यहाँ पर 0 है, जो कि अलग-अलग संख्या, तो 5 और 0 में आपको compare करना, which is greater, सबसे बड़ी संख्या, कौन सी है, तो आप इसी लिए बता सकते हों कि 5 is greater than 0, तो यहाँ पर 5 is greater than 0, इसलिए यहाँ पर 0.5 is greater than 0.05, बहुत सिंपल में आपको बताया, तो इसी तरह से आप compare कर सकते हों कौन सी नंबर बड़ी है, और कौन सी नंबर छोट है, दूसरी question को देखते है, 0.7 और 0.5 में, तो यहाँ पर part of whole number, इन बोद numbers में, यहाँ पर whole number का part इसमें 0 है और इसमें भी 0 है, तो 0 का आप छोड़ दीजिए, अब point के बाद बली संख्या, इसमें 7 है और इसमें 5 है, तो यहाँ पर 7 और 5 में आप इसी लिए बता सकते हों कि 7 is greater than 5, so यहाँ पर 0.7 is greater than 0.5, ठीक है, इसके बाद तीसरे अंक को देखते है, 7 and 0.7 में, यहाँ पर देखिए 7 है, 7 के बाद अगर मैं point लगा के 0 करूं तो 7 को पर कोई effect नहीं पड़ेगा, 7 में कोई परिवर्त नहीं आएगा, वो 7, 7 ही कहलाएगा, क्योंकि किसी भी सं संख्या के आगे point लगा कर, अगर हम जितने भी 0 लगा दें, तो उस small संख्या पर कोई effect नहीं पड़ता है, आप ध्यान रखिश बात का, so यहाँ पर part of whole number, यहाँ पर 7 है और यहाँ पर 0, यानि कि 10 मलब से left वाली संख्या हम देखेंगे, left वाली संख्या यहाँ पर 7 है और यहाँ पर 0 है, तो 7 और 0 में आपको compare करना which is greater, so आप इजी लिए बता सकते हूं कि 7 is greater than 0, so यहाँ पर 7 is greater than 0.7, so यह हमारा answer आगया, आगे चौथे वाले को दिखते है, 1.37 and 1.49, so यहाँ पर whole number, part of whole number, दोनों में ही 1 है, यहाँ कि same है, तो 1 को छोड़ दीजे, इसके बाद point के सबसे पहले वाली संख्या, point के बाद वाली संख्या, इसमें 3 है और इसमें 4 है, आप ध्यान से देखे carefully, यहाँ पर 3 है और यहाँ पर 4 है, point के बाद वाली संख्या, right, so यहाँ पर 3 और 4 में हमें compare करना, which is greater, so आप easily बता सकते हो कि 4 is greater than 3, so यहाँ पर यहाँ वाली संख्या, 1.49 is greater than 1.37, बहुत ही simple method मैंने आपको बताए इसमें, वीडियो को pause कर सकते हो, अगर आपको note करना है, तो देखते हैं, question number 5 को, question number 5 में 2.03 और 2.30, यहाँ पर part of whole number यहाँ पर 2 है और यहाँ पर 2 है यहाँ की दोनों सेम है, तो इसको नहीं देखते हैं इसको, अब इसकी point के बाद वाली संख्या यहाँ पर 0 है और इसमें 3 है, point के बाद वाली संख्या क्या कौन सी है, 3 है और यहाँ पर 0 है right so यहाँ पर 0 और 3 में हम compare करेंगे which is greater so आप इसलिए बता सकते हो कि 3 is greater than 0 so यहाँ पर 2.30 is greater than 2.03 so यह वाला symbol इसमें लिख जाएगा इसके बाद 6, question number 6 को देखते है 0.8 और 0.88 में आपको difference पता करना है कि कौम सा consistency का बढ़ी है so यहाँ पर 0.8 है और यहाँ पर 0.88 है यानि कि 10 मलब के बाद में 2 digit है इसमें और इसमें 1 digit है अगर इसके बाद में 1 0 लगा के 2 digit करता हूँ तो इसमें कोई effect नहीं पड़ेगा इसके उपर ठीक है तो मैंने आपको पहली बताया कि किसी भी point के बाद में अगर कोई सेंख्या है तो उसके बाद आप कितनी भी 0 लगा दो तो उस prime number पर जो moon सेंख्या है उस सेंख्या पर कोई effect नहीं पड़ता है आपको यह बात हमेशा याद रखनी है तो इसके बाद मैंने 0 लगाया अब आपको यहाँ पर whole number part of whole number आप सेंख्या यहाँ पर भी 0 है और यहाँ पर भी 0 है तो इसको आप ignore करो इसके बाद point के बाद बाली सेंख्या यहाँ पर 8 है और यहाँ पर भी 8 है तो बहुत हार सेम, ये डोनों भी सेम है, तो इसको भी आप इग्नोर करो, इसके बाद बाली सेंख्या 0 है और 8 है, तो 0 और 8 में हम compare करेंगे, which is greater, तो 0 और 8 में सबसे बड़ी सेंख्या होती है, 8 इसलिए, इसमें 0.88 is greater than 0.80, ठीक है, तो यहाँ पर यह मैंने सेंख्या लगा question number दूसरे को देखते हैं, दो number question को, express as rupees using decimals, यान कि जो पैसे में दिये हुए, इनको decimal में convert करना है, rupees में, यान कि रुपे में बदलना है, और वो भी decimal का use करते हैं, तो यहाँ पर पहले बाले को देखते हैं, first seven पैसे, तो आपको यह आना चाहिए कि एक पैसे में कितने रुपे होते हैं, या फिर एक रुपे में कितने पैसे होते हैं, तो चलिए देखते हैं, एक रुपे में, एक रुपेस, one रुपेस is equal to होता है, hundred पैसे, ठीक है, तो अगर हमें एक पैसा निकाल ला होते होते हैं, तो एक पैसे में कितने रुपे होंगी, यानकी one upon hundred rupees, ठीक है, so one पैसे is equal to one upon hundred rupees, हमें निकलना हैं कि seven पैसे का, seven पैसे is equal to, धहां पर one पैसा अगर one upon hundred rupees है, तो seven पैसे कम होंगे या जादा होंगे, definitely जादा होंगे, इसलिए जादा के लिए हमेशा multiply करते हैं, तो seven into one upon hundred रुपे हो जाएगा, तो यहाँ पर 7 upon 7, 7 upon 100 हो जाएगा, इसको हमें convert करना है, decibel में, तो सबसे पहले आप लिखो 7 को, मूल संख्या को लिखते हैं, फिर यहाँ पर आप लिखो कि कितने 0 हैं, यहाँ पर 1 के बाद में कितने 0 हैं, अगर 2 0 हैं, तो point के बाद में 2 digit आप लिखके point लगा दो, तो यहाँ पर यहाँ दो digit होगी, 1, 2, यहाँ पर point लगाया, 0 लगाया, इतने रुपीज में convert हो गया, तो यह ही हमारा answer आगा, ठीक है, अब आगे देखते हैं, दूसरे second question को, दूसरे का second question है, 7 rupees, और 7 पैसे, तो यहाँ पर 7 rupees, यह already rupees में हमें convert करना है, 7 पैसे को, तो 7 rupees, plus 7 पैसे, ऐसे लिखते हैं सबसे पहले, क्योंकि हमें, पैसे को रुपीज में convert करना है, तो यहाँ पर 7 rupees को as it is रखेंगी, क्योंकि already rupees में है, अब मैंने क्या बता था, कि, जैसे ही हम पैसे को रुपीज में convert करते हैं, तो उसमें 100 का divide करते हैं, तो यहाँ पर 7 upon 100 rupees हो गया, तो यहाँ पर 7 rupees अल्रेटी है, plus 7 में जैसे हम 100 का divide करेंगे, तो यहाँ पर सबसे पहले 7 लिखेंगे, क्योंकि यहाँ पर 2 0 है, इसलिए 2 digits right में रखके point लगा देंगे, तो यहाँ पर 1, 2 यहाँ पर point लगा है, फिर 0 लगा दिया है, इसलिए रुपिज में इसलिए 7 के बाद में भी दो डिजिट टेक्निक लिए point रखके, आप 2 0 लगा दो, तो इसको पर कोई effect नहीं पड़ेगा, 7 के उपर, अब point के नीचे हमेशा point रखना है आपको, 0, 7 और यहाँ पर 0, इसको आप add कीजिए, 7 और 0, 7, 0, 7 यहाँ जागा, तो 7.07 टूपिज, यह हमारा answer आगा, तो यह इस तरह के question आते हैं, exam में ज़रूर आते हैं, तो काफी important question है, तो आपसे concentrate करके, अगर समझ में नहीं आता है, तो विडियो को repeat करके देख सेब क्यों, तो देखते हैं question number third को, question number third is, 77 रूपिज, और 77 पैसे, तो यहाँ पर आप देख सकते हो, यह already रूपिज में है, हमें convert करना है कि 77 को, 77 पैसे को, तो यहाँ पर 77 रूपिज को, ऐसी रखते हैं, 77 पैसे को जैसी हम convert करते हैं रूपिज में, तो इसमें 100 का divide लगा देते हैं, और यह रूपिज में convert होगा, सो यहाँ पर 77 रूपिज में है, प्लस अब यहाँ पर 77 को आपको लिखना है, यहाँ पर 20 है, इसलिए point के बाद में दो ही digit होने चाहिए, तो यहाँ पर 20 है, यहाँ पर point लगा देता हूँ और यहाँ पर 0 लगा देता हूँ, तो यह हो गया रूपीज में convert अब इन दोनों रूपीज के संख्याओं को जोड़ना है हमें तो कैसे जोड़ोगे उसी तरह के method आपको use करना है 77 यह whole number है और यह 10 मलब में convert करने के लिएक हूं कि यहाँ पर point के बाद में 2 digit है अगर 77 के बाद में point लगा कर अगर मैं 2 zero add कर दे प्लस या minus करते हैं तो आपको point के नीचे point ही रखना है तो यहाँ पर 757 यहाँ पर अब इसको add up कर लेते हैं तो यहाँ पर 77 और यह 77 तो इसका answer आईगा 77.77 रूपीज यह हमारा answer आज़ा है ठीक है question number 4 देखते हैं पूद को 50 पैसे तो 50 पैसे को जैसे ही हम रूपीज में convert करेंगे तो इसमें 100 का divide करेंगे अब इसमें 2 zero है एक के बाद में इसलिए सबसे पहले 50 रिखेंगे और point के बाद में 2 visit रखेंगे तो यहाँ पर 1, 2, 2 digit हो गया यहाँ पर मैंने point लगा दिया अब देखते हो कि point के बाद में 2 visit है और यहाँ पर मैंने zero लगा दिया तो यह रुपीज में convert हो गया तो यह हमारा answer आगा आगे देखते हैं question number 5 को यहाँ पर 235 पैसे तो इसमें भी hundred का divide करना है आपको तो 235 upon hundred रुपीज जैसे ही आपने hundred का divide कर दिया तो यह पैसे से रुपे में convert हो गया लेकिन आपको decimal में इसको express करना है तो यहाँ पर सबसे पहले सेंख्या को लोगेंगे 235 अब यहाँ पर क्योंकि hundred और hundred में दो zero होते हैं इसलिए point के बाद में तो डिजिट रखना है तो one two count करके इस तरह से point लगा देंगे अब देख सकते यहाँ पर point के बाद में दो डिजिट है एक दो और यह रुपीज में convert हो गया using decimals यानकि decimal का प्रियोग करके पैसे को रुपीज में हमने convert करना आपको सिखाया है तो इस वीडियो में मैंने question number पहला और दूसरा इन दोनों को solve किया है अगली वीडियो में हम solve करेंगे आगे की question को तो मिलते हैं अगले वीडियो में thank you